नमस्कार, मैं नंदराम PALIWAL, सहाचार्य राजनीति विज्ञान। आज इस वीडियो में विधि के शासन पर चर्चा करेंगे। आधुनिक शासन को हम दो भागों में विभाजित कर सकते हैं। पहला स्वेच्छाचारी एवं अधिनायकवादी शासन तथा दूसरा लोकतंत्रात्मक एवं संवैधानिक शासन। लोकतंत्रात्मक एवं संवैधानिक शासन का आधार विधि का शासन होता है। ऐसे शासन में शासक और शासित यानी जनता दोनों ही विधि के अधीन होते हैं, न कि किसी व्यक्ति के अधीन। इसमें शासक और जनता दोनों विधि के अधीन होते हैं, किसी व्यक्ति विशेष के अधीन नहीं होते हैं। विधि का शासन और संविधानवाद उदारवादी लोकतंत्रों की आधारभूत विशेषता रही है। प्लेटो ने रिपब्लिक में दार्शनिक शासक का सिद्धांत प्रतिपादित किया, जो वस्तुतः एक व्यक्ति का शासन है और वह व्यक्ति न तो जनता द्वारा चुना जाता है और न ही वह जनता के प्रति उत्तरदायी होता है। और प्लेटो ने उस दार्शनिक शासक को शासन की असीम शक्ति देकर उसको निरंकुश शासक बना दिया। इसके विपरीत अरस्तु ने कानून की सर्वोच्चता को श्रेष्ठ शासन का एक चिन्ह माना। वह किसी भी कीमत पर व्यक्तिगत शासन को वांछनीय मानने को तैयार नहीं था। कानून का एक बड़ा लाभ यह भी है कि कानून में किसी भी प्रकार की वासनाओं तथा विकारों का समावेश नहीं होता है। कानून में अव्यक्तिगत तत्व होते हैं, जबकि श्रेष्ठतम व्यक्ति का जो शासन होता है वो वासनाओं से संपूर्ण रूप से छुटकारा नहीं पा सकते। अतः उस श्रेष्ठ व्यक्ति में वासनाओं की उपेक्षा के कारण श्रेष्ठतम व्यक्ति का शासन भी श्रेष्ठता की उस पराकाष्ठा तक नहीं पहुंच सकता जितना कि कानून पर आधारित शासन उच्च होता है। यूनानी चिंतकों में संभवतः अरस्तु का राज सर्वाधिक निष्ठावान उपासक था। सेबाइन ने कहा है कि कानून की संप्रभुता को अरस्तु ने एक अच्छे राज्य के चिन्ह के रूप में स्वीकार किया है, न कि दुर्भाग्यपूर्ण आवश्यकता के रूप में। एंग्लो सैक्सन कहने वाले देशों जैसे ब्रिटेन, ब्रिटिश स्वशासित डोमिनियन तथा संयुक्त राज्य अमेरिका के नागरिक जिन कानूनी सुरक्षा का उपभोग करते हैं, उनमें से एक विधि के शासन का सिद्धांत भी है। विधि के शासन की सर्वश्रेष्ठ व्याख्या डाइसी ने अपनी पुस्तक लॉ ऑफ द कॉन्स्टिट्यूशन में की है और उसके अनुसार विधि के शासन के तीन अर्थ हैं। पहला तो यह है कि कोई भी व्यक्ति कानून से परे नहीं है।
विधि के शासन के अनुसार देश में कानूनी समानता है अथवा सभी लोगों का साधारण न्यायालयों द्वारा प्रयुक्त देश के सामान्य कानून के अधीन होते हैं। इस सिद्धांत का आशय यह है कि विधि धनवान और निर्धन के बीच कोई अंतर नहीं करती, क्योंकि प्रधानमंत्री से लेकर पुलिस के सिपाही तक अथवा करों के संग्रहणकर्ता तक प्रत्येक अधिकारी वैध औचित्य के बिना किए गए प्रत्येक कार्य के लिए उसी भांति उत्तरदायी है जैसे कोई अन्य नागरिक। फ्रांस की प्रशासकीय विधि में ऐसा संभव नहीं है। इंग्लैंड में कर्मचारीगण सामान्य न्यायालय के सामने लाए जा सकते हैं और वैध सत्ता की सीमा से बाहर किए गए कार्यों के लिए उन्हें दंड दिया जा सकता अथवा उनसे हर्जाना लिया जा सकता। हिग हिगने और पोवेल के अनुसार जो व्यक्ति सरकार के अंग हैं, वे मनचाहा नहीं कर सकते। उन्हें संसद द्वारा बनाए हुए नीति नियमों के अनुसार ही अपनी शक्ति का उपभोग करने की स्वतंत्रता है, वे मनमानी नहीं कर सकते। दूसरा, बिना अपराध के दंडित नहीं किया जाना। विधि के शासन के अनुसार व्यक्ति को कानून के उल्लंघन करने के लिए दंड दिया जा सकता, अन्य किसी बात के लिए नहीं। इसका अर्थ यह है कि किसी व्यक्ति को तब तक दंडित नहीं किया जा सकता और ना ही उसके शरीर और संपत्ति को किसी प्रकार क्षति पहुंचाई जा सकती है जब तक कि उसने कानून का उल्लंघन नहीं किया हो और ये किसी साधारण न्यायालय द्वारा सामान्य ढंग से साबित न किया गया हो। तीसरा, संविधान के सामान्य सिद्धांत न्यायिक निर्णयों के परिणाम है। विधि के शासन की तीसरी शर्त यह है कि ब्रिटेन के संविधान के सामान्य सिद्धांत न्यायाधीशों के निर्णयों के परिणाम स्वरूप हैं, जो कि उनके सामने लगाए गए अभियोगों में सामान्य व्यक्तियों के अधिकारों का निरूपण करते हैं। दूसरे शब्दों में, संविधान की व्याख्या अथवा अन्य किसी भी कानून मुद्दे पर न्यायाधीशों का निर्णय अंतिम और सर्वमान्य होगा। पहला अर्थ देश में पूर्ण कानूनी समानता स्थापित करता है। सभी नागरिक, चाहे वे साधारण व्यक्ति हो या सरकारी कर्मचारी, सभी देश की साधारण विधि के अधीन है और उन पर लगाए गए आरोपों की सुनवाई साधारण न्यायालयों द्वारा की जाएगी। दूसरा अर्थ नागरिकों की व्यक्तिगत स्वतंत्रताओं की रक्षा करता है। यह कार्यपालिका को स्वेच्छाचारी बनने से रोकता है। तीसरा अर्थ इस बात की ओर संकेत करता है कि भारत और अमेरिका के विपरीत ग्रेट ब्रिटेन में संविधान नागरिकों को मूल अधिकारों की लिखित गारंटी नहीं देता। फिर भी इंग्लैंड में नागरिकों को अधिकतम स्वतंत्रता प्राप्त है और इसका श्रेय उस देश के न्यायिक निर्णयों को जाता है। न्यायालय के महत्वपूर्ण निर्णय संविधान के अंग बन जाते हैं। इस प्रकार संविधान नागरिकों के अधिकारों का स्रोत न होकर परिणाम है।
अब है विधि के शासन की सीमाएँ। इंग्लैंड के संविधान और शासन के अंतर्गत सिद्धांत और व्यवहार में भारी अंतर पाया जाता है और विधि के शासन पर भी ये बात लागू होती है। सैद्धांतिक दृष्टि से विधि के शासन के अनुसार इंग्लैंड का प्रत्येक नागरिक कानून की दृष्टि समान है। राजा से लेकर निर्धन तक व्यक्ति तक सभी विधि के नियंत्रण में है। सभी के लिए एक ही प्रकार के न्याय कानून और एक ही प्रकार के न्यायालय। किंतु आचरण की दृष्टि से ये सभी बातें निर्मूल हैं। कई ऐसी बातें भी हैं जो विधि के शासन से मेल नहीं खाती और उनके आधार पर हम डायसी के इस विचार से सहमत नहीं हो सकते कि इंग्लैंड में विधि का शासन सर्वोच्च है। विधि के शासन के कुछ अपवाद हैं जो निम्न है, जैसा कि आपके स्क्रीन में दिख रहा है। पहला, अधिकारियों की विवेकात्मक शक्ति। विधि के शासन की व्याख्या करते हुए डायसी ने प्रतिपादित किया कि विधि का शासन इस बात के विरुद्ध है कि अधिकारियों को शक्ति के व्यापक, स्वेच्छापूर्ण तथा विवेकगत प्रयोग का अधिकार प्राप्त हो। डायसी के इस कथन के अनुसार ब्रिटेन में विधि के शासन की व्यवस्था होने के कारण अधिकारी वर्ग को कोई विवेकात्मक शक्ति प्राप्त नहीं होनी चाहिए। जब विधि का शासन है तो किसी को भी विवेकात्मक शक्ति प्राप्त नहीं होती। किंतु वास्तविकता यह है कि ब्रिटेन में भी वर्तमान समय में राज्य का कार्य क्षेत्र बहुत अधिक व्यापक हो गया और सरकारी अधिकारी अपने उत्तरदायित्व को पूरा कर सके, इस दृष्टि से अपने विवेक के अनुसार उन्हें कार्य करने की छूट देना नितांत आवश्यक हो गया। ब्रिटेन में प्रशासनिक अधिकारियों को विवेकात्मक शक्ति प्राप्त होने के कारण विधि के शासन की धारणा सीमित हो गई। दूसरा, लोक सेवा अधिकारियों के संबंध में विशेष स्थिति। विधि के शासन का तात्पर्य कि सामान्य व्यक्तियों और लोक अधिकारियों में कोई अंतर नहीं किया जाना चाहिए, लेकिन ब्रिटेन में लोक अधिकारियों को एक सीमा तक विशेष स्थिति प्राप्त है। इंग्लैंड में अठारह सौ तिरानवे में लोक अधिकारी संरक्षण अधिनियम पारित किया गया, जिसके अनुसार किसी सरकारी कर्मचारी के विरुद्ध कोई भी कार्रवाई उसके द्वारा किए गए अपराध के छह मास की अवधि के अंदर ही की जानी चाहिए, अन्यथा वह काल तिरोहित हो जाती है। साथ ही साथ यदि सरकारी कर्मचारी पर लगाया गया अभियोग सत्य सिद्ध नहीं हो सके तो अभियोग चलाने वाले व्यक्ति को उसका खर्चा देना होता है। ऐसी दशा में कोई भी सरकारी कर्मचारी के विरुद्ध अभियोग चलाने का साहस ही नहीं करता। सरकारी अधिकारियों को कुछ सीमा तक प्राप्त इस विशेष स्थिति के कारण विधि के शासन की धारणा सीमित हो गई।
अब प्रदत्त व्यवस्थापन। इन सब के अतिरिक्त पिछले दस, लगभग चालीस पचास वर्षों में राज्य के कार्यों और उनके परिणाम स्वरूप कानूनों की संख्या बहुत अधिक बढ़ जाने के कारण व्यवस्थापिका के द्वारा अपने कानून निर्माण की शक्ति का एक बड़ा भाग कार्यपालिका को सौंप दिया गया, जिसे प्रदत्त व्यवस्थापन कहते हैं। यह प्रदत्त व्यवस्थापन भी विधि के शासन को सीमित ही कर सकता है, क्योंकि डायसी द्वारा प्रतिपादित विधि के शासन का अर्थ यह है कि प्रशासन का प्रत्येक कार्य या तो सामान्य कानून अथवा संसदीय कानून द्वारा अधिकृत हो। किंतु प्रदत्त व्यवस्थापन की उक्त व्यवस्था के अंतर्गत प्रशासन स्वयं द्वारा निर्मित नियमों के अनुसार ही कार्य करता है। वर्तमान समय में प्रदत्त व्यवस्थापन की उपयोगिता सभी पक्षों के द्वारा स्वीकार कर ली गई है और प्रदत्त व्यवस्थापन की इस व्यवस्था से विधि के शासन को निश्चित रूप से बहुत आघात पहुँचा। प्रशासनिक नियम और न्यायालय। विधि के शासन का एक पक्ष ये भी है कि सामान्य व्यक्ति और राजकीय पदाधिकारी दोनों के लिए एक ही प्रकार की विधि और एक ही प्रकार के न्यायालय हो। किंतु व्यवहार के अंतर्गत वर्तमान समय में ब्रिटेन में ऐसी बात नहीं है। पिछले लगभग दो पीढ़ियों में ब्रिटिश संसद ने राष्ट्रीय बीमा अधिनियम, मकान अधिनियम, किराया अधिनियम और सड़क यातायात अधिनियम आदि के रूप में अनेक कानूनों का निर्माण किया और इन कानूनों के कानूनों ने नागरिकों तथा विभागीय अधिकारियों के पारस्परिक संबंधों को एक विशेष दिशा प्रदान की है, जो प्रशासनिक नियमों और न्यायाधिकरणों की ओर बढ़ती है। डोनमोर समिति के द्वारा 1932 में प्रकाशित अपनी रिपोर्ट में कहा गया है कि प्रशासनिक न्यायाधिकरण सामान्य न्यायालयों की अपेक्षा शीघ्रतापूर्वक और कम खर्च में कार्य करता है और यह एक तथ्य है कि इन प्रशासनिक न्यायाधिकरणों द्वारा अर्ध न्यायिक रूप में कार्य किया जाता है। ब्रिटेन में इस प्रकार के प्रशासनिक न्याय का अनेक विषयों के संबंध में उदय हो रहा है। अगला, इंग्लैंड के सम्राट की स्थिति। इंग्लैंड के सम्राट को विशेष स्थिति है कि उन न्यायालय में उन पर किसी प्रकार का अभियोग नहीं चलाया जा सकता और उसे कभी भी किसी भी न्यायालय के सम्मुख पेश नहीं किया जाता। इस प्रकार सम्राट सम्राट अपने विशेषाधिकारों का प्रयोग करने में स्वतंत्र। विधि का शासन विदेशी शासकों तथा राजदूतों पर लागू नहीं होता। देश के कानून का उल्लंघन किए जाने पर भी उन पर किसी न्यायालय में अभियोग नहीं चलाया जा सकता और न ही किसी विदेशी जहाज़ के विरुद्ध कानूनी कार्रवाई की जा सकती है।
इंग्लैंड के गृह मंत्री को यह अधिकार है कि किसी भी विदेशी नागरिक को ब्रिटिश प्रजा के होने का प्रमाण पत्र दे सकता है, किसी के प्रमाण पत्र को रद्द कर सकता है या अवांछित विदेशी को देश से बाहर निकाल सकता है। इन सब कार्यों के लिए उसके विरुद्ध कोई अभियोग नहीं चलाया जा सकता। ये था विधि का शासन। धन्यवाद।